आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Select the type of parthenogenesis in which diploid unfertilized eggs forms only female. यहाँ पे बोला गया है कि कौन से टाइप के parthenogenesis जो होते हैं उनमें डिप्लॉयड unfertilised एग जो होता है वो फीमेल में डेवलप करते हैं। तो चलिए देखते हैं कि क्या क्या ऑप्शंस यहाँ पे प्रोवाइडेड है। तो फर्स्ट है जो कि आरेनोटॉकी है। आरेनोटॉकी में अगर देखा जाए तो यहाँ पे अनफर्टिलाइज्ड जो एग्स होते हैं वो unfertilised एग फॉर्म करते हैं मेल में, यानी ये हमारा करेक्ट आंसर नहीं है। वहीं पे अगर तेलीटॉकी में देखा जाए जो कि बीज में दिखाई देता है तो यहाँ पे अनफर्टिलाइज्ड जो एग होते हैं जो कि डिप्लॉयड नंबर में पाए जाते हैं ये मैच्योरेशन में फॉर्म करते हैं फीमेल स्ट्रक्चर को, और यही चीज यहाँ पे पूछा गया है। और इसी वजह से हम कह सकते हैं कि जो थेलीटॉकी है यही यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। वहीं पे एम्फीटॉकी का बात करें तो ये एक ऐसा सिचुएशन होता है जहाँ पे unfertilised एग जो है वो नेचर पे डिपेंड करता है कि वो मेल होगा या फिर फीमेल होगा। ये मे बी पीएच पे डिपेंड करता है या फिर टेम्परेचर पे डिपेंड कर सकता है या फिर सैलिनिटी पे भी डिपेंड करता है। वहीं पे अगर देखा जाए तो एपिटॉकी का बात करें तो ये वॉर्म्स में दिखाई देते हैं और यहाँ पे क्या होता है कि जो सेक्सुअली इमेच्योर वॉर्म्स होते हैं उन इमेच्योर वॉर्म्स को एपिटॉकी के हिसाब से कहा जाता है। तो इसी हिसाब से हम कह सकते हैं कि अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन हमारा सेकंड ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।